वीदा पेपल, हम भारत के लोग पुराने समय में, बुद्ध के समय में एक सद्ध होता है बहुत या बहुली करण या बहुलता यानि जिसमें बहुत सद्ध लग जाए, बहुत का मतलब होता है निरंतर लगातार या जादा या अगर बहुत तो हो गया तो कहते हैं लगातार तत्व यानि कि लगातार जो चीज होती है उसको बहुत तो बोलते हैं जो आज के समय बहुत के नाम से आता है और एक सब्द होता है बाहू यानि बाहू बली तो बाहू बली का मतलब है जिसके बाहू में बाजुओं में हातों के अंदर बहुत जादा बल हो उसको बाहू बली बोलते है तो यहां जो हमारा मत है जो बात हम कर रहे है वो है बहू से क्योंकि एक सब्द होता है बहूली करण यानि कि लगातार करने वाला या लगातार जो अभ्यास करता है जो निरंतर करता है फ्रिक्लेंटली करता है या जिसको लगातार कुछ चीज प्राप्त होती है उसको बहुली सबसे बोला जाता है जैसे बुद्ध के एक जब जहां वज्जी लोग इखटे हुआ करते थे उस समय साहिते में आता है बहुली सन्नी पात यानि कि जो सम्मिलन करते हैं लगातार करते रहते हैं बहुली सम्मिलन हो गया बहुली सन्नी पात हो गया ऐसे वज्जी के लोग थे जिनको हराना बड़ा मुश्किल था क्योंकि वो लगातार सम्मिलन करते रहते थे लगातार मिलते रहते थे तो ये जो बहुली करण सब्द है ये तब ज़्यादा स्तमाल होता है जब हम बुद्ध के चार लगातार उन गुड़ों की बात करते हैं जो किसी बुद्ध में लगातार रहते हैं जो लगातार अभ्यास में आते हैं और निरंतर रहते हैं और बहु रहते हैं यानि के ज़्यादा मात्र में रहते हैं उनमें एक आता है करुणा करोना यानि compassion, pity यानि दया, एक आता है मुदिता, यानि कि एक happiness है, एक ऐसी happiness है जो दिखाई नहीं देती, जो पूरे सरीर में काम करती है यानि चेहरे पर मुस्कराःट नहीं आएगी ना खिलकलाःट वाली हसी आएगी मगर वो पूरा सरीर परसन प्रसन रहता है उसको मुदिता बोलते हैं यानि मोद में रहता है आमोद पिरमोद आप जानते होंगे उस मोद में रहता है लगाता 24 गंटे उसको मुदिता बोलते हैं एक होता है उपेक्था उपेक्था को उपेक्था भी बोलते हैं या सम्ता भी बोलते हैं जो या पुरुष चाहिए, या पैसा चाहिए, या प्रिस्दी चाहिए, या मान भाब चाहिए, या जिसको चाहिए चाहिए का गुण नहीं है जिसके अंदर, या ऐसा जिसमें देस नहीं है, देस मतला दोस नहीं है, या उसको नहीं चाहिए, गरीबी नहीं चाहिए, भुकमरी नहीं चाहिए या जो उसको कोई कष्ट नहीं चाहिए बीमारी नहीं चाहिए बढ़ापा नहीं चाहिए लंबी उमर जो उसकी मिर्टु है वो नहीं चाहिए ये सारी की सारी चीज़ें जो उसको नहीं चाहिए ये आती हैं देश के अंदर और तीसरा गुण है महमूरता का य मैता जो होता है वो एक तरह से friendship नहीं है मैता का मतलब है कि सबके पिर्ती एक ऐसा भाव रखना जो भाव बुलकुल आपस में घुलने मिलने का है और जो भाव अच्छी feeling लेके आता है उसको बोलते हैं मैता बोलते हैं तो ये सारा का सारा जो गुण है मैता का या समता का या उपेखा का या करुणा का ये सारे के सारे गुण किसी व्यक्ति में विद्मान रहते हैं होते हैं जो लोग विपसना करते हैं साधना करते हैं या जो बुद्ध की बात को मानते हैं उनमें बाकी गुण खतम ह होते चले जाते हैं, जो उनके द्वेस के होते हैं, राग के होते हैं, लालच के, क्रोध के, अगनी के, ये सारे के सारी जितनी बुराईया हैं या जितने राग हैं, वो सारे खतम होते जाते हैं, और ये गुण बसते हैं, तो ये गुण अनंत हो जाते हैं, यानि कि जब वही निजी गुण होते हैं, इन निजी गुणों का किसी और व्यक्ति से कोई लेना देना नहीं है, ये हर एक में होते हैं और ये बड़े आसानी से प्राप्त किये जा सकते हैं, जो व्यक्ति विपस्ना करता है, जो व्यक्ति राग द्वेसर महमूर्ता को छोड़ता है, ये पहले वीदा पीपल में इस बात का जिक रिष्णिया कर रहे हैं कि वीदा पीपल में सब तरह के लोग आते हैं और जायसी बात है कि अमबेट करवादी जो लोगे वो जादा आते हैं और अमबेट करवादी लोगों में भी जो बुद्धवादी लोग हैं और जिन्होंने विपस्त होते हैं। जिनकी अपने लालच होते हैं, जो अपना पोई-णा-कोई प्लान जिम में रखके ले के आते हैं यह जिनका मंसुबह होता है क्योंकि किसी भी काम को करने के लिए्ए चाहें आप राजनितिक पार्टी बनाएं। चाहें आप कोई धमका कोई मठ बनाएं या कोई बुद्विहार बनाएं या कोई लड़कों का दलबल बनाएं या कोई सरकारी करमचारियों का संटर बनाएं या कोई सामाजिक संटर बनाएं या कोई भी आपके मन में कुछ भी सामाजिक करने का है तो उसकी पहली सर्थ होती है कि आपके पास लोग होने चाहिए इखटे लोग होने चाहिए तो यहां वीदर पीपल में काफी लोग इखटे हो चुके हैं और यह एक open platform है यानि कि कोई भी इसकी virtual meeting में आ सकता है जूम की meeting में कोई भी आ सकता है open invitation जाता है किसी भी तरह का व्यक्ति आ सकता है तो जब यहां समण समाज का CST OBC का कोई भी व्यक्ति आ सकता है तो वो व्यक्ति जो लालची किसम के हैं जिनको कोई लोगों से काम होता है कोई अपना सामान बेचना होता है कोई अपनी policy बेचनी होती है कोई अपना व्यापार करना होता है, कोई अपना संधर बनाना होता है, कोई नेतागरी करनी होती है, कोई पैसा एकटा करना होता है, कोई पैसा मारना होता है, सब तरह के लोग यहां आते हैं और उनको पहचानना मुस्कित भी हो जाता है के बार, तो कुछ लोग यहां से phone number चुरा के ले जाते हैं कुछ number यहां जो लोग आते हैं वो संबन्द बनाते हैं और फिर उनसे पैसा वैसा उधार मांगते हैं वो पैसा वैसा मांग सकते हैं वो उनका अपना निजी मामला है क्योंकि यहां वीदा पीपल किसी की guarantee लेता नहीं है सबको समझदारी से रहना है और वीदा पीपल के open platform से कोई समझ़ आथ तो पूछ सकता है और वीदा पीपल किसी से पैसे भी नहीं कटे करता क्योंकि आम public से वीदा पीपल समझ़ कोई पैसा नहीं मांगता अगर वीदा पीपल के नाम से कोई पैसा मांगता है तो वो fraud है यह बात भी बिल्कुल किलियर है मगर जो लोग अपना एजेंडर लेके आते हैं वो बड़ी मीठी मीठी बाते करते हैं और वो यहां के ऐसी बाते करते हैं सब का कल्यान हो सब अच्छे हैं सब से करुणा रखनी है सब से मैत्री रखनी है सब से मुदिता रखनी है सब से समता रखनी है वो ऐसे वेवार करते हैं जैसे वो बुद्ध की तरह जो बचन होते हैं उस तरह से देते हैं तो इस बात को समझे हैं जो बुद्ध के करुणा, मैत्री, मुदिता और सम्ता है वो उनकी individual property है, वो उनकी अपनी property है, वो सम्हू की property नहीं है, यहां जो बात हम कर रहे हैं, वो सम्हू की कर रहे है, यानि जो एकल व्यक्ति है, जैसे मैं व्यक्ति हूँ, तो मैं किसी व्यक्ति से करुणा, मैत्री, म प्यार मुहपत रख सकता हूँ, मुझे कोई अपती नहीं है, जो विक्टन कारी लोग हैं, जुन्होंने संग तोड़ा है, या संग तोड़ने वाले हैं, या तोड़ना चायते हैं, मैं उनसे भी बहुत अच्छी तरसे बात करता हूँ, सब को बात करनी चाहिए, सब को आपस कोई व्यक्ति आकर ये कहता है, कि मैं एक और संग बना रहा हूँ, या मेरा ये प्लान है, या मेरा ये चीज अच्छी है, और वो डिसकस नहीं करता है वीदा पीपल में, और वीदा पीपल के आइडिया को नकार कर, वीदा पीपल के संग के विचार को नकार कर, कोई अपन पेरलल या कोई अपना नया संग बनाना चाहता है तो वो दरसल नया संग बना रहा है तो उसको विचार करना चाहिए उसको बताना चाहिए उसको समझाना चाहिए उसके बाद अगर वीदा पीपल के संग में कोई कमी है और वो दूर नहीं करता है तब उसको ये आइडिया फ्लोरिस करना चाहिए इसके बाबजूद भी अगर वो कोई ऐसी बात करता है तो वो संग को तोड़ने वाला है तो संग के खिलाफ है क्योंकि वो संग की विचार धारा को नहीं माना है तो एक व्यक्ति की विचार धारा और संग की विचार धारा में अंतर है जब हम कहते हैं इस व्यक्ति की करना है मुदिता हो, इसकी कल्यान हो, इसका मंगल हो तो हम अपना individual विचार देते हैं अपना personal विचार देते हैं उसको मगर संग ये कहता है संग ये कहता है कि एक संग की स्रण में जाना है और संग के विपरीत जो विचार है वो संग को तोड़ने वाला है उसमें संग साथ नहीं है यानि मेरा विचार व्यक्ति का तुरूप से किसी व्यक्ति के लिए अलग है और जब संग में आग कोई बात करेगा तो वो विचार अलग है तो यहां वीदा पीपल के जितने लोग हैं उनको ये समझ लेना चाहिए कि जब वो मीटिंग में बैठ हैं जब वो संहू में बैठ हैं जब वो परिषद में बैठ हैं विक्ति के अपने personal नियम अलग थे, वो उनके individual नियम थे, कि वो क्या करते हैं, मगर जब संग के नियम हैं, वो अलग हैं, विक्ति का एक का नियम अलग होता है, और विक्तियों के संहू के नियम अलग होते हैं, विक्ति स्वतंत होता है, कैसे काम करेगा, कैसे नहीं करेगा, म अगर वो व्यक्ति उस सामोहिक निर्णे को नहीं मानता है, तो वो संग की आवेल ना करता है, और संग इसका परिणाम डंड के रूप में देता है, ऐसा नियम होता है. तो यहां जो व्यक्ति हैं क्योंकि संग बाद को भूल चुके हैं और व्यक्ति बाद को जानते हैं, तो वो व्यक्ति बाद को और संग बाद को मिक्स कर देते हैं आपस में. वो कहीं व्यक्ति बात का इस्तमाल संग बात के लिए करते हैं और कहीं संग बात का इस्तमाल व्यक्ति बात के लिए करते हैं उनको खुद ही नहीं पता रहता कि वो जो स्टेटमेंट दे रहे हैं वो व्यक्ति पर आधरित है या संग पर आधरित है वो संग के लिए हानी कारक है या संग के लिए फायदेबंद है या व्यक्ति के लिए हानी कारक है या व्यक्ति के लिए फायदेबंद है इसको बारीकी से समझें और इसको बारीकी से अनिलैसिस करें जैसे कोई व्यक्ति संग तोड़के चला गया तो मैं उसको फोन करता हूं इंडिजल कैपकेश्टी मी मैं उसका हाल पूरूStा हूं चाल पूरूस्ता हूं क्या करता है क्या नए करता क्योंकि वो समणध्य और समणध्य में कोई translating. नहीं. तो मिरे पास भी करोना हैं शुधी राज़िंग ने ऐसे बात किये और अब मैं संघ में जो मैं ने पाप आया संघ दोस्त किया है या संघ जो आदेस मिंचे देना Sebिया देस है नियम है उनको इंग्नौर करके संघ में आना चाहता हू ve shows a man i mean मैं बात तो कर सकता हूं, मगर संग उसको माफ करेगा नहीं करेगा, संग प्राश्चित करने का मौका देता है नहीं देता है, या वो संग में आके अपना प्राश्चित करता है या नहीं करता है, या संग के जो आदेश हैं उसको मानता नहीं मानता है, यह संग डिसाइड करे जब संग उसको अपने हिसाब से आदिस देगा, जब संग में वो आएगा और संग के सामने हाजर होगा, यही संग की ताकत है, यही संग में चलता है, आपको याद होगा, मनमौन सिंग प्रधान मंत्री थे, और उन्होंने संग के खिलाफ जो सिख संग है, उसके खिलाफ में कोई बात कही जो सिख संग है उसने एक आदिस पारित किया और उनको सजा दी और वो सजा गुर्दवारे में जूते साफ करने की थी प्रधान मंतरी मनमहन सिंग ने जूते साफ किये तब वो सिख संग में बापस आए बुद्ध के यहां भी हर पंदरे दिन में एक पूरा का जो लगता था जिसको पाती मुख बोलते थे यानि के मुख के प्राप्त करने के जो प्रती नियम थे जो विरोधी नियम थे जिसने तोड़े हैं उनकी पाती मुख की एक सभा होती थी उस सभा में जिसने नियम तोड़े हैं उसमें डंड होते थे चोटा डंड बड़ा डं अलग-अलग उसके नाम है तो वहाँ विक्कु अपना दोस्त बताते थे वो दोस्त को सभा सुनती थी विक्कु की वहाँ वो एक्सेप्ट करते थे फिर उसको दंड बताय जाता था वो दंड का पालन करता था और फिर वो संग में शामिल होता था ऐसे ही उपासकों के भी नियम है क्योंकि हम भिक्कों तो है नहीं मगर हम भिक्कों और उपासक के बीच में हैं यानि हम काम भिक्कों का कर रहे हैं मगर हम गरस्त में रहते हैं तो हमारे नियम मिले जुले हैं कुछ नियम भिक्कों के हैं कुछ नियम उपासक के हैं क्योंकि हम जब इंडुल बात करते हैं तो उपासक हो जाते हैं जब किसी से मिलते हैं हेलो आय करते हैं नमस्ते करते हैं बाचीत करते हैं तो उपासक हो जाते हैं उपासिका हो जाते हैं व्यक्ति हो जाते हैं और जब हम संग में बैठते हैं और सामको मीटिंग में बैठते हैं तो हम भिकुणी हो जाते हैं तो दोनों तरह की नियमों का हमें पारण करना होता है वहां भिकोर भिकोनी के नियम चलते हैं संग में, संग के आदे चलते हैं संग का प्राइस्टी चलता है, संग का दंड चलता है और जब व्क्ति हो जाते हैं तो हमारी अपनी करवणा मैत्री मुदिता भायचारा ये गुरा जाते हैं इसलिए यहां कैई बार कैई लोग ऐसा सोचते हैं, हमारी बात नहीं सुनी जा रही है based किसी की बात नहीं काटी जा रही है. आप व्यक्तिकत बात को संग में ना लेके आए। और संग की बात का एपलाइड या एप्लिकेशन आप व्यक्तिकी बात में ना ना करें, तो चीज़ें ठीक हो जाएंगे क्योंकि संग सबसे बड़ा होता है संग सर्वोपरी है कोई व्यक्ति बाहर का आया उसका स्वागत है वो अपनी बात कहेगा कहे मगर संग को यह देखना चाहिए कि जो व्यक्ति बात कर रहा है वो संग के खिलाफ है या संग के फाइदे में है कोई व्यक्ति संग को नकार रहा है और यहां एकटे हुए लोगों का अपनी बात कर रहा है तो उसे तर्क वितर्क करना चाहिए उसे पूछना चाहिए कि जो संग के नियम है वो नियम आपको कैसे लगे आप संग में काम करना चाहते हैं या व्यक्ति के तुरूप से या यहां से कुछ लोगों को ले जाने के लिए ये बात बोलना है तो बात किलियर होगी तो बात इसपश्ट होगी क्योंकि जो बुद्ध के संग के नियम है और जिसके आधार पर वीदा पीपल चलता है और जो समिधान के नियम है वो सबसे बैस्ट और परफेक्ट है और कोई व्यक्ति अकर इनसे भी अच्छे नियम और इनसे भी ज़्यादा परफेक्ट या परफेक्शन वाले नियम लेके आता है तो वीदा पीपल उनको accept करने के लिए बाद्ध है, वो करेगा और अगर नहीं करेगा तो वीदा पीपल खतम हो जाएगा इसलिए वीदा पीपल अपने आपको modify करने के लिए 24 घंटे त्यार रहता है तर्क वितर्क के आधार पर, संग के आधार पर, व्यक्ति वाद के आधार पर नहीं ये बार बार समस्य आएगी इसलिए इस वीडियो को ध्यान से सुने और जिस किसी व्यक्ति को ऐसा लगता है कि व्यक्ति के नियम संग में चलेंगे और संग के व्यक्ति में चलेंगे तो वो अच्छी तरह से चिंतन करे या साथ ही को पूछ ले या किसी साथ ही से जानका ही ले ले तो उसमें संग का भी भला रहेगा उस व्यक्ति का भी रहेगा और हम तेजी से अपनी समस्यां को हल कर पाएंगे और जिस सुख की कामना के लि कर दो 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 दो झाल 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 झाल